प्राथियों स्वागत है आपका अपने ही योटोब चैनल बीरू अकाडमी पर डियर एक बहुजी महत्रपूर्ण खबार आई है कि जो प्राथमी सिच्छक भरती है वो अब कहीं न कहीं जो सरकारी सिच्छक होते थे उसका कहीं न कहीं अब प्राइबेटाइजेसंस की बात ह जा रही है तो आई ये समझाते हैं पूरा मामला क्या है ये आप देख रहे हैं आज से दो तीन वर्स पहले जब योगी सरकार का गठन हुआ था तब उन्होंने निकाला था कि समुखावा गा की भरतियों में बड़े बदलाव की तैयारी में हैं प्रदेश सरकार आप पां जब चुनाव लगा था तो उन्होंने इस प्रोसेस को कहा था कि पिल्कुल खतम है उस प्रोसेस पर हमारा कोई विचार नहीं है लेकिन अगली जो खबर है डियर वो आज ही की है ये सरकारी स्कूलों में निजी छेत्र के लोग जो है वो सेवा देंगे ये गया और बिहार स प्रदेश ने गारगी योजना को सुरू किया था और इसके लिए किसी भी प्रकार से ना B.E.D.C. ना T.E.T. पास किसी भी प्रसिछन की कोई आवस्च्छता नहीं है तो कहीं न कहीं ये एक निजी करण की ओर सिच्छक भरती भी होने जा रही एडियर तो ये बिहार से भी तक खबर है जो कि केंद्र सरकार केवल लागू करने जा रही है अभी राज्य सरकार इसका फैसला नहीं लिया है लेकिन हो सकता है भविस्च में कि प्रदेश की राज्य सरकार भी इस दिशा में काम करें हलाकि उत्तर प्रदेश ने गारगी योजना जो लाई है वो इसी की तरजपर है जैसे की केंद्र में जो है वो आप कह सकते हैं विद्यान जली योजना है तो ये अपडेट वीडियो था कैसा लगा जरूर बताईएगा आपकी नजर में क्या सरकारी स्कूल में जो प्रात्मी सिच्छक हैं उनका भी समविदा करण या निजी करण होना चाहिए या नहीं आप इन सब के बारे में क्या सुछते हैं अपनी राय जरूर कमेट बॉक्स में प्रिसित कीजिएगा थैंक्यू मिलेंगे जल दी आपसे एक और वीडियो में तब तक के लिए जैहिंद वंदे मातरम जैहिंद